कैसे कैसे पहुँचे मैं आपको बहुत सारी इंडिस्ट्री में काम करते हैं मैं आपको दो तीन इंडिस्ट्री का उधारन दे देता हूँ एरपोर्ट इंडिस्ट्री की बाद करते हैं कुछ साल पहले सरकार ने हिंदुस्तान के एरपोर्ट को डिवलप करने के लिए दिया नियम था, there was a rule that anybody who does not have prior experience in airports cannot be involved in development of these airports रूल था कि अगर कोई एरपोर्ट बिजनिस में नहीं था तो वो इन एरपोर्ट को ले नहीं सकता था इस rule को, इस rule को हिंदुस्तान की सरकार ने बदला किसी ने भी बनाया हो rule था किसी ने भी बनाया हो rule था rule बनाया किसने बात नहीं है, rule बदला किसने बात था तो यह यह रूल बदला गया उस उस समय मीडिया में इसके बारे में चर्चा हुई थी रूल बदला गया और अदानी जी को छे एरपोर्ट दिये गए उसके बाद अध्र गया और अन्यां क्योंड है सबस्ному क है अध्र गया आजיל खर्चा का बव्ट क क्यों इन्या क्वा यह यषा एरप्रा दिया मत्य演ोर Vergleich अध्रचा को जींस अध्रचा है वारे में त्रम एकाइ। बाध्राड्सेयस कि मुआनिये भी पे चैनले एजनसीज को CBI-ED का प्रयोग करकर GVK पर दबाव डालकर हिंदुस्तान की सरकार ने उस एरपोर्ट को अदानी जी के हातों में कर दिया रिजल्ट क्या आया? रिजल्ट आया कि एरपोर्ट में आज अदानी जी 24% हिंदुस्तान की एर ट्राफिक को अपने एरपोर्ट से निकलते हैं और 31% एर फ्रेट उनके एरपोर्ट में से निकलता है अब ये काम हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री जी ने फेसिलिटेट किया झाल